Diwali आने से पहले आप भी मेरी तरह गूगल करते हैं ना, easy rangoli design, rangoli easy design, latest rangoli design. अगर ऐसा ही है तो ये वीडियो मिस मत करना। दिवाली आने से पहले सभी अपने घरों को सजाने की तैयारी में जुट जाते हैं और इस दौरान रंगोली भी बनाई जाती है। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि रंगोली सिर्फ सजावट के लिए नहीं बनाई जाती, इसके पीछे धार्मिक मान्यता भी होती है। पूरी जानकारी हमने ली है ज्योतिषाचार्य पंडित नंद किशोर मुदगल जी से। उन्होंने इस बारे में क्या क्या बताया, चलिए आपको बताते हैं।
दीपावली हम लोग मनाते हैं और उस दिन माँ लक्ष्मी की पूजा, कुबेर और गणेश तीनों की पूजा करते हैं और धन धान्य सुख समृद्धि की कामना करते हैं। यही दिवाली का पर्व है। अब इसमें बात है कि रंगोली बनाना। रंगोली क्या है, जैसे दीपावली आप समझ गए कि दीपों का त्यौहार है, तो माँ लक्ष्मी जो है वह धन की देवी हैं। धन की देवी माँ लक्ष्मी को माना गया है। तो रंगोली बनता है, इसलिए घर को साफ सुथरा करके सजाया जाता है।
अब ये जान लीजिए कि दीपावली पूजन के दौरान लक्ष्मी जी के लिए स्थापित किए जाने वाले कलश और रंगोली के बीच का क्या कनेक्शन है। इस बारे में हर किसी को नहीं पता होता। ज्योतिष आचार्य ने क्या बताया, चलिए आपको बताते हैं।
रंगोली का महत्व है, उस रंगोली बना करके बीच में दीपक जलाएं और दीपक जला करके माँ लक्ष्मी का उसी रंगोली के ऊपर कलश रख करके पूजा करें। कोई भी कलश या धर्म काम जब होता है, धार्मिक कार्य जब होता है, तो रंगोली बनाया जाता है। अष्टदल कमल हो या फिर नाना तरह का रंगोली आजकल बनता है, तो यह धार्मिक हिसाब से इसको शुभ माना गया है, पूजा का प्रतीक माना गया है, इसलिए ये आपका धार्मिक है। अब यहाँ सजावट की बात हो तो माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं, घर को साफ सफाई करते हैं, रंग पोचाड़ा इत्यादि करते हैं, तो सजावट के ख्याल से भी रंगोली को घर में बनाना चाहिए।
तो इतना तो आपने जान लिया कि रंगोली इसलिए बनाई जाती है ताकि माता लक्ष्मी का घर में वास बना रहे और इस दौरान आप अपनी रंगोली में खास डिजाइन बना सकते हैं जिससे आपके घर में धन धान्य की कमी नहीं होगी। और वो क्या है, ज्योतिष आचार्य ने हमें इसके बारे में भी बताया। तो चलिए अब ये जानते हैं कि आखिर रंगोली में ऐसा एक कौन सा खास डिजाइन बनाए जिससे आपके घर में लक्ष्मी जी की कृपा बरसती रहे।
रंगोली में ध्यान रहे माँ लक्ष्मी का पैर अवश्य होना चाहिए। लगे कि माँ लक्ष्मी का अंदर प्रवेश हो रहा है, पैर का निशान अंदर प्रवेश की ओर होना चाहिए। ये रंगोली का धार्मिक महत्व है।
तो दिवाली पर रंगोली से जुड़ी इन सभी खास बातों को जानकर आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहें local eighteen.